दोस्तो ये है OPPO की तरफ से आने वाले बहुत ही जबरदस फ्लैक्शिप स्मार्ट फॉन OPPO Find X2 का बॉक्स ये आता है 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ में उपर की तरफ है OPPO की ब्रेंडिंग मिडल में लिखा है Find X2 और नीचे है 5G दोस्तो ये फॉन 5G को भी सपोर्ट करता है बहुत ही शांदार फॉन रहने वाला है चलिए इस बॉक्स को अन्बॉक्स कर लेते हैं और बात करते हैं इसमें आने वाली एसेसरीज के बारे में फस्स सेक्शन में है SIM Ejector टूल साथ में है warranty card and user manuals कुछ documentation के अलावा इसमें है एक transparent back case यह है फॉन की protection के लिए camera cutouts के साथ में बहुत ज्यादा soft back case है लेकिन बहुत ही ज्यादा अच्छा protect करता है साथ में ही है earphone दोस्तों यह बहुत प्रीमियम earphones है जो आता है OPPO Find X2 smartphone के साथ में और इनकी खासियत है कि इनको लिए आपको headphone jack की जरूरत नहीं है यह आपके type C port में ही adjust हो जाते है साथ में है type A to type C USB cable दोस्तों बात करें इसके 65 watt के white color के fast charger की तो यह बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा आपके smartphone को यह है Superbook 2 वाला adapter 65 watt output के साथ 30 minute में आपकी battery को कर देगा fully charge चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अब smartphone के बारे में और आपको दिखाते हैं इसका first look इसके screen protector को remove करके उससे पहले दोस्तों अगर आप नए है तो हमारे YouTube चैनल को अभी subscribe कर दें और इस वीडियो को share करना बिल्कुल न भूलें दोस्तों चलिए कर देते हैं इसका skin protector remove और आपको दिखाते हैं इसका शांदार first look दोस्तों यह है OPPO Find X2 का first look बहुत ही जबरदस finish है इसकी display में और Gorilla Glass 5 से protected दोस्तों इसकी back में भी है glass जो भी protected है Gorilla Glass 5 की protection के साथ में साथ ही इसमें लिखा है OPPO यहां पर आती है back side में OPPO की branding दोस्तों बात करें OPPO Find X2 के left hand side की तो यहां आपको मिलता है volume rocker की इस phone की just नीचे की तरफ है dual nano sim tray, mic, type c port और speaker grill दोस्तों इसमें आपको stereo speaker का भ power on and off की, phone के उपर की साइड है secondary mic noise cancellation के लिए, दोस्तों OPPO Find X2 में आपको in display punch hole selfie camera देखने के लिए मिलता है, पूरे 32 megapixel का बहुत ही जबर्दस selfie camera रहने वाला है OPPO Find X2 में, बात करते हैं इसकी display and designing की बारे में तो दोस्तों इसमें आपको मिलती है 6.7 inches की card OLED डिस्प्ले rate, दोस्तों यह रहने वाली है QHD Plus curved AMOLED डिस्प्ले बहुत ही जबर्दस इसका resolution रहने वाला है और इसका touch sampling rate है अप to 240 Hz, इसे smartphone में आपको fast refresh rate देखने को मिलता है 120 Hz का fast refresh rate, चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ इसके small nano sim card tray के बारे में और यह है इसकी nano sim card tray जिसमें dual sim available है दोस्तों अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिया है तो ओपो find x2 pro की और ओपो find x2 light की unboxing हमने कर रही है आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं आई बटन में और description में आपको link मिल जाएगा चलिए दोस्तों हमने कर लिया है phone को boot और अब बात कर लेते हैं इसकी storage के साथ में और इसका इंडिया में प्राइस रहने वाला है 64,990 रुपीज चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर की और आपको बताते हैं इसके दमदार प्रोसेसर के बारे में इसमें आता है क्वेल केम स्नैपड्राइगान का 865 प्रोसेसर विद 5G सपोर्ट और बात करें दोस्तों इसके GPU की तो यह है Andreno 650 GPU के साथ में दोस्तों डिस्प्ले में आपको Gorilla Glass 6 की प्रोटेक्शन देखने को बिलती है जबकि इसके बैक में है Gorilla Glass 5 की प्रोटेक्शन दोस्तों बात करें इसके Android की और इसके operating system के बारे में तो यह वर्क करता है OPPO के अपन एक flagship smartphone OPPO की तरफ से साथ ही इसमें touch response rate भी बहुत अच्छा है जिसकी वज़े से इसका in display fingerprint sensor भी बहुत ही जबरदस्त वर्क करता है आप इसकी smoothness देखी सकते हैं साथ में feel भी कर सकते हैं अगर आप इस smartphone को purchase करना चाहते हैं तो यह smartphone बहुत ही जल्द available हो जाएगा Amazon and Flipkart जैस के बारे में और दोस्तों इस smartphone में आपको dual battery setup देखने को मिलेगा इसमें सिंगल सिंगल सेंस की दो बैटरीज है 1200 mAh की full capacity मिलाकर यह हो जाती है 2400 mAh की that means 4200 mAh की battery जो की charge होती है Superbook 2.0 के साथ में साथ ही इसमें 65 watt का दिया हुआ है fast charger चलिए दोस्तों मूव करते हैं इसकी camera specifications की तरफ और आपको बताते हैं इसके triple rare camera setup के बारे में सबसे पहले बात करते हैं इसके primary camera की तो यह आता है 48 megapixel का wide angle camera Sony IMX586 sensor के साथ में और दोस्तों मैं आपको बता दों इसका sensor size रहने वाला है one by two with f1.7 aperture और इसमें आपको 6P lens मिलेगा secondary camera की बात करें तो दोस्तों यहां पर है 12 megapixel का ultra wide camera sony IMX708 sensor के साथ में इसमें आपको f2.2 aperture देखने को मिलेगा इसमें आपको 6P lens का option भी मिलता है 120 degree field of view के साथ में और इसमें ही है 3 cm macro lens दोस्तों बात करें इसके third camera की तो इसमें आपको मिलता है 13 megapixel का telephoto camera with f2.4 aperture और साथ में 5P lens और 5X hybrid zoom and up to 20X digital zoom भी इसमें आपको मिल जाता है साथ ही दोस्तों इसमें मिलती है camera की जस्त नीचे LED flashlight दोस्तों अगर आप giveaway में participate करना चाहते हैं तो इस वीडियो को WhatsApp group के 5 groups में share कीजिए और उसके screenshot लेकर आप हमें FV page पर send कर सकते हैं FV page का link आपको description में मिल जाएगा साथ ही Instagram का page भी description में given है आप उस पर जाकर भी हमें follow कर सकते हैं और वहाँ पर भी screenshot को send कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप नीचे comment box में comment करके जरूर बताएं और साथ ही इस चैनल को subscribe करके bell icon को press करें और all पर select कर दें जिससे आ गयाने वाली हर एक unboxing वीडियो आपको मिलती रहे सबसे पहले thank you दोस्तों